नमस्कार साथियों, आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे prachin itihas के बारे में। बीए प्रथम वर्ष प्रथम सेमेस्टर में जिन छात्र छात्राओं ने अभी एडमिशन लिया है और वो सोच रहे हैं कि हमको prachin itihas में क्या पढ़ना है, तो आज का वीडियो आपको देखना चाहिए। यानी आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग नवीनतम पाठ्यक्रम के बारे में जानेंगे कि आखिरकार हमको प्रथम सेमेस्टर के, अ, जो है मतलब प्रथम वर्ष के प्रथम सेमेस्टर में क्या-क्या पढ़ना होता है, कौन-कौन से टॉपिक के बारे में जानना होता है, प्रश्न आपके कैसे कैसे पूछे जाते हैं, ऐसे तमाम प्रकार के जो डाउट्स आपके दिमाग में इस समय चल रहे हैं वो सारे डाउट क्लियर होंगे इस वीडियो को देखने के बाद में। एक्चुअली इतिहास सब्जेक्ट में प्रथम वर्ष में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि दो प्रकार के इतिहास आपको पढ़ने होते हैं। एक पहला इतिहास होता है prachin itihas और दूसरा होता है मेडिवल हिस्ट्री यानी कि मध्यकालीन इतिहास या केवल इतिहास आपको लिखा हुआ मिलता है। तो अब आपके दिमाग में एक प्रश्न उठता है कि सर जी ancient history पढ़ना चाहिए कि मध्यकालीन इतिहास पढ़ना चाहिए। देखिए, अगर आपको आर्कियोलॉजी में, आर्ट एंड आर्किटेक्चर में रुचि है, वास्तुकला, कला, इन सभी में अगर आपकी रुचि है तो आप ancient history पढ़ें। ancient history में आपको आर्ट, आर्किटेक्चर और ये ऐसे तमाम प्रकार के जो प्राचीन चीज़ें हैं उसके बारे में जानने को मिलेगा, जो एक प्रकार से अभिलेख वगैरह के बारे में। लेकिन जब आप मेडिवल हिस्ट्री की बात करते हैं, मध्यकालीन इतिहास की बात करते हैं, जिसका syllabus मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया है, उसमें आपको केवल राजा महाराजाओं के बारे में, उनके पॉलिटिकल हिस्ट्री के बारे में, यानी केवल राजनीतिक इतिहास के बारे में आपको जानने को मिलेगा। तो अगर आपको राजनीतिक इतिहास पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हो मध्यकालीन इतिहास या केवल इतिहास। उसको मध्यकालीन इतिहास भी कहीं-कहीं कहते हैं और कहीं-कहीं पर इतिहास केवल कहते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपको आर्ट एंड आर्किटेक्चर, मंदिर कैसे बनते हैं या गुफाएं, गुफा अजंता की, एलोरा की और चित्रकारी तमाम, ये सब में इंटरेस्ट है थोड़ा सा, तो आप ancient history पढ़ें, ठीक है। आ, तो ancient history का syllabus है। अगर आपने ancient history ले लिया है तो आपको क्या पढ़ना होगा आज की वीडियो के माध्यम से मैं देखूंगा। मध्यकालीन इतिहास में आपको क्या पढ़ना है उसको मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं syllabus में, तो आपने देखा होगा। तो अगर आपका prachin itihas है तो आप इसको देखें। नवीनतम पाठ्यक्रम है 2024, 25, 26, 27, 28 सभी के लिए यही syllabus कारगर होगा, तो बिल्कुल आपको टेंशन नहीं लेना है। ऑल यूनिवर्सिटीज़ यानी आप किसी भी विश्वविद्यालय में पढ़ रहे हैं, किसी भी विश्वविद्यालय से संबंधित किसी भी कॉलेज में पढ़ रहे हैं, प्राइवेट सरकारी किसी में पढ़ रहे हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, यही syllabus आपको पढ़ना है। ba 1st semester यानी कि प्रथम वर्ष में जब आप एडमिशन लेते हैं, बीए में एडमिशन लिया तो आपका फ़र्स्ट सेमेस्टर होगा। तो देखिए तीन समय, ती, जो है तीन वर्ष का आपका बीए होगा। अधिकतर विश्वविद्यालय में तीन वर्ष का, कुछ एक आध विश्वविद्यालय में चार वर्ष का बीए। हालांकि बीए चार वर्ष का जो होगा उसमें आपको एमए में एक साल कम पढ़ना पड़ेगा, ये सिस्टम है, ठीक है।
तो अलग-अलग यूनिवर्सिटीज अपने अपने हिसाब से करवाती हैं, लेकिन यहाँ पर आपको प्रथम सम, मतलब प्रथम वर्ष में दो सेमेस्टर पढ़ना पड़ेगी, फ़र्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर। छः महीने पर आपकी परीक्षा होगी, यानी आपकी परीक्षाएँ नवंबर और दिसंबर से प्रारंभ हो जाएंगी। नवंबर से बेसिकली आपकी परीक्षाएं प्रारंभ होने वाली हैं, दिसंबर जनवरी तक खत्म हो जाएंगी, ठीक है। तो आप सभी लोग अभी से तैयारी प्रारंभ कर दीजिएगा। Early civilization of India and world के बारे में आपको पढ़ना है। ईयरली माने होता है प्रारंभिक, सिविलाइजेशन माने होता है सभ्यता, आप माने होता है काकी के, इंडिया माने माने भारत, इस चिन्ह का मतलब होता है एंड, यानी कि और या एवं या तथा, वर्ल्ड माने होता है आपका विश्व, यानी कि विश्व और भारत की सिविलाइजेशन, और वो भी प्रारंभिक सिविलाइजेशन यानी प्रारंभिक सभ्यता। तो भारत एवं विश्व की प्रारंभिक सभ्यताएं या आरंभिक सभ्यताएं इस पेपर का नाम है। बेसिकली इस वीडियो के माध्यम से या इस चैप्टर या इसमें आप ये बीए के प्रथम वर्ष के प्रथम सेमेस्टर में आप क्या पढ़ेंगे, जो विश्व में जो प्राचीन सभ्यताएं रहीं या भारत की जो प्राचीन सभ्यता रही, खास करके सिंधु घाटी सभ्यता में हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, लोथल, कालीबंगा, ये सब जो स्थान रहे, यहाँ से क्या-क्या चीज़ें मिली और कैसे कैसे खुदाई हुई, किसने करवाई, राखालदास बनर्जी या दयाराम साहनी, तमाम प्रकार की चीज़ों के बारे में आप जानेंगे। इसके अलावा मिस्र की सभ्यता, यूनान की सभ्यता, ठीक है, इसके अलावा मेसोपोटामिया की सभ्यता, असीरियन की सभ्यता, चीन की सभ्यता, ऐसी तमाम प्रकार की जो विश्व की पॉपुलर सभ्यताएं रही हैं, फेमस सभ्यताएं रही हैं, प्रसिद्ध सभ्यताएं रही हैं, उन सभी सभ्यताओं के बारे में इस जो है syllabus के अकॉर्डिंग आपको जानना पड़ेगा। यानी विश्व और भारत के जो है जो सभ्यताएं रही हैं जिनका विकास बेसिकली नदी की घाटियों में हुआ है, जितनी भी सभ्यताएं आपको मिलेंगी सारी की सारी सभ्यताएं नदियों के किनारे ही मिलेंगी। क्यों ऐसा हुआ कि नदियों के किनारे ही सभ्यताओं का विकास हुआ? इसलिए ऐसा हुआ चूँकि नदियों से जो पेय वाले पानी जो होता है, पेय पदार्थ होता है, तो पानी पीने के लिए मिल जाता था। नदियों के किनारे की जो ज़मीनें होती थी उपजाऊ हुआ करती थी, इस दृष्टि से सिंचाई के भी साधन उपलब्ध थे वहाँ पर, यानी नदी से पानी लेकर के सिंचाई की जाती थी। यानी एक प्रकार से नदियाँ जो होती थी पशुओं और मनुष्यों के लिए जल का प्रबंध करती थी और खेती में भी एक प्रकार से उपयोगी भूमिका निभाती थी। मृदा भी उपजाऊ होती थी वहाँ की। इस कारण से जितनी भी सभ्यताओं का विकास हुआ, बड़ी बड़ी सभ्यताओं का प्राचीन काल में, वो सब नदियों किनारे हुआ। चाहे मिसिसिपी मिसौरी नदी किनारे की बात करें, चाहे एक प्रकार से जो है मेसोपोटामिया में आप देखते हैं कई नदियों, मतलब कि मेसोपोटामिया बेसिकली एक प्रकार से दो नदियों के बीच का क्षेत्र होता है। वैसे मैं चर्चा करूंगा मेसोपोटामिया के बारे में, मृतकों का टीला और तमाम प्रकार की चीज़ें हैं जिसके बारे में अभी आप नहीं जानते हैं, उसके बारे में विस्तार से आपको बताने वाला हूं। हालांकि यहां पर आपको समझाऊंगा तो थोड़ा सा भी उतना समझ में नहीं आएगा, मैं एक एक पॉइंट को आपको विस्तार से समझाने वाला हूं, तो परेशान नहीं होना। पहला चैप्टर आपको हम लोग क्या पढ़ेंगे, पहले चैप्टर में मैं पूरा syllabus आपको कंप्लीट करवाने का प्रयास करूंगा इस वीडियो के माध्यम, मतलब कि आने वाले समय में ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगर एक बात ध्यान रखेंगे, अगर आपको पूरा का पूरा syllabus पढ़ना है ancient history का या अन्य किसी भी सब्जेक्ट का, या बेसिकली हिंदी का कोर्स लॉन्च किया गया, उसी हिंदी का कोर्स आप ज्वाइन कर लें तो आपको पीडीएफ वगैरह भी मिलेगा। बाकी यूट्यूब पर ancient history वगैरह का फ्री में मैं चलाऊंगा, लेकिन जो पीडीएफ नोट्स होंगे वो हिंदी के ग्रुप में ही मिलेंगे। तो आपको करना क्या है, अगर आपको हिंदी का कोर्स लेना है, हिंदी अगर आपका सब्जेक्ट है तो हिंदी के कोर्स के लिए एक प्रकार से जो है मैंने मात्र और मात्र हंड्रेड रुपये में पूरा का पूरा कोर्स लॉन्च कर दिया है। आपको अगर कोर्स लेना है तो इक्यानबे, इकसठ, तिरानबे, साठ और बासठ, मतलब साठ बासठ, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। इस पर आप तुरंत एसएमएस करें। कहाँ पर? इसी नंबर पर इक्यानबे, इकसठ, तिरानबे, साठ बासठ पर एसएमएस करें और कहें कि सर जी हमको बीए हिंदी साहित्य का प्रथम सेमेस्टर का कोर्स चाहिए या हिंदी ba1st semester का कोर्स चाहिए हमको, ठीक है। तो आपके पास एक मैं स्कैनर सेंड करूँगा, उस पर मात्र आपको हंड्रेड रुपीज़ सेंड कर देने होंगे। उसके बाद में आपको एक प्रकार से कोर्स से ऐड करवा दिया जाएगा और आप आसानी से पढ़ते रहिएगा। हिंदी का संपूर्ण कोर्स पूरा का पूरा पढ़ाऊंगा, जो हिंदी काव्य या हिंदी साहित्य में, पहले हिंदी साहित्य का इतिहास हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, इसके बाद में हिंदी साहित्य के इतिहास के बाद में हम लोग क्या पढ़ेंगे, उसके बाद में हिंदी काव्य में जो एक प्रकार चीज़ें हैं, जैसे कविताएँ जो हैं उनकी व्याख्या पढ़ेंगे। हालांकि व्याख्याएँ मैंने ऑलरेडी पहले अवेलेबल करवा दी थी, लेकिन फिर से नए तरीके से उसको पढ़ाने का प्रयास मैं करूँगा, ठीक है। तो आपका एक प्रकार से कोर्स कंप्लीट होने होगा और हिंदी के कोर्स कंप्लीट के साथ साथ उसमें और भी सब्जेक्ट की जो पीडीएफ नोट्स होंगे वो भी मिलते रहेंगे। तो अगर आपको लेना है कोर्स तो आप ले सकते हैं और आप, आप हमसे डायरेक्टली जुड़ पाएंगे। और हिंदी अगर यहाँ पर आप विस्तार से प्रथम सेमेस्टर में पढ़ लेंगे तो आने वाले जो पाँच सेमेस्टर और आपके होंगे उसमें आपको हिंदी एक प्रकार से बहुत ही सरल लगेगी और भी सब्जेक्ट आपके बहुत सरल लगेंगे अगर आपने अच्छे तरीके से इसको एक प्रकार से अच्छे तरीके से पढ़ लिया। तो अभी कोर्स लेना तुरंत ले लें। T G T, P G T, NET, J R F की तैयारी अगर करनी है तो आप आसानी से इस कोर्स को अगर पढ़े रहेंगे जो प्रथम सेमेस्टर में मैं दे रहा हूँ, तो इसके बाहर कुछ आपका आने वाला है नहीं वहाँ से, चूँकि बहुत डिटेल में मैं पढ़ाऊँगा, ठीक है। चलें, तो पहला चैप्टर आपका क्या है? पहला चैप्टर है अध्ययन के स्रोत, यानी कि जब भी कोई इतिहास आप पढ़ते हैं तो वो इतिहास, इतिहास चूँकि बीती हुई घटनाएं इतिहास होती हैं, जब बीती हुई घटनाएं इतिहास होती महोदय, तो भाई बीती हुई घटनाएं हमको कैसे जानकारी मिलेगी कि उस समय क्या हुआ था, चूँकि उस समय ना हम थे ना एक प्रकार से जिस इतिहासकार ने लिखा है वो थे। तो हम लोग साक्ष्यों के आधार पर प्रमाण, कुछ पुस्तकें जो उस समय के लोगों ने लिखी, उस समय के लोगों ने जो सिक्के चलवाए उस पर क्या-क्या चीज़ें लिखवाई, उस समय में कौन से मकान बने, उस मकान में ईंट कैसी लगाई, या उस समय के एक प्रकार से जो पत्थर या जो भी कुछ चीज़, स्वर्ण मुद्राएं या जो कुछ भी मिली है उसके आधार पर उसकी कार्बन डेटिंग करके हम लोग समय का पता लगाते कि भाई उस दौरान में क्या हुआ होगा, किस तरीके की चीज़ें रही होंगी, तो हम उसका अनुमान लगाते हैं, ठीक है, कि ऐसा ऐसा चीज़ें रही होगी, एज्यूम करते हैं कि ऐसा रहा होगा। तो अध्ययन के स्रोत जो हैं वही होते हैं। अध्ययन के स्रोतों में बेसिकली एक होता है पुरातात्विक साक्ष्य। पुरातात्विक साक्ष्य का मतलब होता है ऐसा साक्ष्य जो कि एक प्रकार से हमको पत्थर वगैरह मिल गए, उसका कार्बन डेटिंग करके हमने उसकी एज निकाल ली कि कितना साल पुराना है, और या कोई अभिलेख मिल गया, कोई सिक्का मिल गया, ये सब मिल गया, तो ये पुरातात्विक स्रोत हैं।
इसके अलावा वैदिक साहित्य, वैदिक साहित्य ये लिटरेचर साहित्य है, मतलब कि कुछ साहित्यिक स्रोत मिले हैं। साहित्यिक स्रोत में जैसे वेद में जो चीज़ें वर्णित हैं, वेद में वैदिक सामाजिक जीवन कैसा था, ठीक है, तो वेद में सारी चीज़ें बताई गई हैं, कैसा समाज था, समाज कितने भागों में बटा हुआ था, राज्य का या शासन का व्यवस्था कैसी थी, सारी चीज़ें वहाँ पर बताई गई हैं। तो वैदिक साहित्य समझेंगे, वेदांग साहित्य के बारे में जानेंगे हम, रामायण के बारे में जानेंगे, महाभारत के बारे में जानेंगे। रामायण काल, महाभारत काल, वेदांग साहित्य, वैदिक साहित्य में जैसे चार वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इसके बाद में वेदांग साहित्य आता है। वेदांगों की संख्या छः है, ठीक है, जिसमें शिक्षा, निरुक्त, ये सब कल्प, ठीक है, ऐसे तमाम प्रकार की चीज़ें तो छः वे हैं। रामायण और महाभारत, रामायण की रचना वाल्मीकि जी ने करी, महाभारत की रचना महर्षि वेदव्यास जी ने करी। ऑब्जेक्टिव में कई प्रश्न पूछे जाएंगे। अच्छा, जब मैं ये चीज़ें चर्चा करूंगा, पहला चैप्टर में पढ़ाऊंगा आपको, तो इसमें पूरा का पूरा एक ही चैप्टर में समाप्त नहीं हो जाएगा, ये दो तीन चार चैप्टर में लगेंगे पढ़ाने में। हालांकि मैं प्रयास करूंगा एक ही में अगर हो जाए ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि जल्दी ही आपका सिलेबस समाप्त करना है। तो इसमें क्या होगा कि हम इसके, इससे बनने वाले ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चंस होंगे, उन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को भी एक प्रकार से मैं चैप्टर के बाद में लगा दूंगा, ताकि एक प्रकार से आपका परीक्षा चाहे ऑब्जेक्टिव हो चाहे लिखित हो, दोनों दृष्टि से आप आसानी से चीज़ों को जान पाएंगे। तो sources of study, archaeological evidence and Vedic literature, Vedanga literature, Ramayana and Mahabharata, इसके बारे में विस्तार से हम लोग जानेंगे चैप्टर नंबर वन के बारे में। इसमें से तमाम प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो वो सब भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। वैदिक और वेदांग साहित्य, वैदिक एंड वेदांग लिटरेचर के बारे में विस्तार से आपको यहाँ पर दूसरे चैप्टर में जानना पड़ेगा कि है क्या, वैदिक साहित्य में कैसा समाज था, लोग कौन से भगवान को पूजा करते थे, किस भगवान को मानते थे, उनका एक प्रकार से जो आर्थिक जीवन था कैसा था, सामाजिक जीवन कैसा था, ठीक है, राजनीतिक जीवन कैसा था, सबके सबके बारे में जानने का प्रयास रहेगा। तीसरे चैप्टर में हम लोग चर्चा करेंगे रामायण और महाभारत के बारे में, यानी रामायणा एवं महाभारत। रामायण और महाभारत के बारे में जानेंगे कि रामायण और महाभारत काल में किस तरीके के समाज रहा, किस तरीके की एक प्रकार से सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक जीवन रहा है, किस तरीके से लोग एक प्रकार से अपना पेट पालते थे, सारी चीज़ों को जानने का प्रयास करेंगे। फिर चौथे चैप्टर में हम लोग पहुंचेंगे सिंधु सरस्वती सभ्यता के बारे में, या सिंधु, सिंधु एक नदी है, सरस्वती भी एक नदी है, तो सिंधु और सरस्वती <coughs> सॉरी सिंधु और सरस्वती नदियों के बीच की सभ्यता बेसिकली सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से भी जानी जाती है, क्योंकि सिंधु नदी सरस्वती से बड़ी नदी मानी जाती है, इसीलिए सिंधु घाटी सभ्यता इसको कहते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता की उत्पत्ति कैसे हुई, इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक रहा है, ठीक है, <coughs> सॉरी, इसकी प्रमुख विशेषताओं के बारे में जानने का प्रयास करूंगा। सिंधु घाटी सभ्यता की क्या-क्या विशेषताएं रही हैं, सिंधु घाटी सभ्यता में सामाजिक जीवन कैसा रहा है, धार्मिक प्रकृति कैसी रही है इन लोगों की, कौन से भगवान की पूजा करते थे, क्या-क्या चीज़ें यहाँ से प्राप्त हुई हैं हमको, ठीक है, और वैश्विक संपर्क कैसा था, यानी कि विश्व के अन्य सभ्यताओं से क्या मोहनजोदाड़ो या हड़प्पा की जो संस्कृति थी इनका कांटेक्ट था, व्यापार कैसे करते थे, विदेशों से व्यापार, व्यापारिक संबंध इनका कैसा था, वैश्विक संबंध कैसा था, इन चीज़ों के बारे में जानेंगे। इसके अलावा व्यापार, यानी कि जब एक प्रकार से व्यापार या एवं वाणिज्य, यानी कि जब भी ये एक प्रकार से जो है क्या बोलते थे, ट्रेड एंड कॉमर्स की बात करें, यानी कि वाणिज्य करते थे या व्यापार आदान प्रदान करते थे एक चीज़ का, वस्तुओं का एक दूसरे से, वो समझेंगे। उसके बाद में इस सभ्यता का पतन कैसे हुआ, उस पतन के ओर हम देखेंगे कि भाई ये सभ्यता जो सिंधु सरस्वती सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता रही है, मोहनजोदाड़ो हड़प्पा जिसके बड़े बड़े नाम हैं, तो इस इन इस सभ्यता का पतन कैसे हुआ। वैसे मोहनजोदाड़ो एक मूवी है, उसको आप ज़रूर देख लेंगे, मेरे हिसाब से ऋतिक रोशन साहब की है, बड़ी ज़बरदस्त एक्टिंग करता है, करते हैं ऋतिक रोशन। और मैं तो बेसिकली उनकी कोई मूवी छोड़ता नहीं हूँ, देखता ज़रूर हूँ, अच्छी लगती है और एक प्रकार से अच्छे उद्देश्य से बनाते हैं। तीन चार साल में एक मूवी देते हैं, लेकिन अच्छी मूवी देते हैं। अब ये मत सोचिएगा कि गुरुजी को एक प्रकार से गुरुजी प्रमोशन करने के लिए आए हैं, नहीं, मैं किसी का प्रमोशन नहीं करता हूँ कभी, ठीक है, आप ये बात जानते होंगे। तो सिंधु घाटी सभ्यता की अगर बात की जाए तो उसका पतन कैसे हुआ उस मूवी में दिखाया गया। और सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, लोथल, इन सभी चीज़ों के बारे में बताया गया कि बाढ़ आती है, सारी चीज़ें पूरे उसमें विस्तार से बताई गई हैं। सिक्के चलते थे, जो सिक्का ले पाता था वही एक प्रकार से बड़े शहरों में जा जा पाता था, ऐसे तमाम प्रकार की मुहर होती थी एक। तो इस तरीके की पूरी सिचुएशन को मैं समझाऊंगा। तो इंडस सरस्वती सिविलाइजेशन, इसका ओरिजिन यानी उत्पत्ति, एक्सपेंशन यानी विस्तार, और मेजर फीचर यानी मुख्य विशेषताएं, सोशल एंड रिलीजियस नेचर यानी कि सामाजिक और धार्मिक जो उनका प्रकृति है, ग्लोबल कनेक्टिविटी यानी कि वैश्विक संपर्क कैसा था, trade and commerce and decline कैसे उसका पतन हुआ, इन सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे चौथे चैप्टर में। पाँचवें चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ेंगे? पांचवें चैप्टर में हम लोग वैदिक संस्कृति के बारे में समझेंगे। वैदिक संस्कृति की क्या प्रकृति रही है, यानी वेद काल में कौन सी कल्चर रहा है, वैदिक कल्चर के बारे में पूरा विस्तार से जानेंगे। आर्यों का सामाजिक संगठन कैसा रहा, जब आर्य लोग आए तो आर्यों का सामाजिक संगठन कैसा था, धार्मिक और आर्थिक जीवन आर्यों का कैसा था, सिंधु सभ्यता के साथ वैदिक सभ्यता का अंतर संबंध क्या था, यानी सिंधु सभ्यता और वैदिक सभ्यता के बीच में क्या इंटर रिलेशनशिप था, उसके बारे में भी यहाँ पर हम पढ़ेंगे, ठीक है। यानी वैदिक culture, nature of Vedic culture, social organisation of Aryans, religious and economic life, inter intro interconnection of Vedic civilization with Indus civilization, यानी कि अंतर संबंध कैसा रहा वैदिक संस्कृति का और इंडस वैली सिविलाइजेशन का, दोनों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। फिर इसके बाद में हम लोग छठे चैप्टर में क्या समझेंगे? छठवें चैप्टर में हम लोग महाकाव्यकालीन संस्कृति के बारे में समझेंगे, सामाजिक संगठन महाकाव्य काल की स्थिति में कैसा था और नैतिक आदर्श क्या थे। बेसिकली अगर मैं आपको बताऊं तो महाकाव्य काल का मतलब होता है रामायण और महाभारत काल के दौरान एक प्रकार से क्या-क्या सिचुएशन, कैसी सामाजिक स्थितियां थी, सामाजिक संगठन कैसे थे और नैतिक यानी कि मोरल जो एक प्रकार से एथिक्स होती है वो क्या थी, ठीक है। तो epic age culture, social organisation and ethical model के बारे में जानने का प्रयास हम करेंगे। तो सिक्स चैप्टर में हम लोग ये पढ़ेंगे।
सातवें चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ेंगे, अध्ययन के स्रोत, जिसमें साहित्यिक स्रोत यानी कौन-कौन सी पुस्तकें उस दौरान की मिली जिसके माध्यम से हमको जानकारी मिलती है। इसके अलावा पुरातात्विक स्रोत के बारे में, यानी पुरातात्विक मतलब जो सिक्के मिले, जो पत्थर मिले, जो मूर्तियाँ मिली, जो अभिलेख मिले, जो साक्ष्य मिले, वो सब पुरातात्विक स्रोत में आते हैं, यानी कि sources of study literary and archaeological evidence. ठीक है, पूरा विस्तार से हम जानने का प्रयास करें कौन-कौन से पुस्तकों के माध्यम से हमको जानकारी मिलती है। ठीक है, आठवें चैप्टर में हम लोग विश्व की सभ्यताओं पर चलेंगे। देखिए आठवें चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे, विश्व की सभ्यता। देखिए मेसोपोटामिया सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता की अगर बात की तो ये विश्व की सभ्यताओं में से एक है मेसोपोटामिया की सभ्यता। मेसोपोटामिया की सभ्यता का उद्भव कैसे हुआ, इसका विकास कैसे हुआ, इसका विस्तार कैसे हुआ, सामाजिक जीवन यहाँ का कैसा था मेसोपोटामिया का, धार्मिक जीवन कैसा था, उन दोनों धार्मिक और सामाजिक जीवन की विशेषताओं को विस्तार से हम जानेंगे। इसके अलावा इसी सभ्यता में मेसोपोटामिया की सभ्यता के अंतर्गत ही सुमेरियन सभ्यता का नाम आता है, असीरियन सभ्यता का नाम आता है। तो सुमेरियन सभ्यता क्या थी, बेबीलोनियन सभ्यता क्या थी, असीरियन सभ्यता क्या थी, ये जैसे मोहनजोदाड़ो और जो है हड़प्पा सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत हैं। ऐसे ही एक प्रकार से मेसोपोटामिया की सभ्यता के अंतर्गत सुमेरियन सभ्यता, बेबीलोनियन सभ्यता, असीरियन सभ्यता, ये सब इसी के अंतर्गत छोटे-छोटे एरियाज हैं जो सभ्यताएं एक प्रकार से हैं। ठीक है, तो मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन के बारे में जानेंगे, इमरजेंस यानी इसकी, इसका उद्भव, डेवलपमेंट यानी विकास, एंड एक्सपेंशन मतलब विस्तार, सोशल एंड रिलीजियस फीचर्स यानी सामाजिक और धार्मिक विशेषताओं के बारे में। इसके अलावा एक प्रकार से, अ, Sumerian civilization, Babylonian civilization and Assyrian civilization के बारे में हम लोग विस्तार से जानने का प्रयास करेंगे। हर एक पॉइंट पर चर्चा करेंगे जहां से आपकी परीक्षा में प्रश्न पिछले दो तीन वर्षों में, मतलब दो वर्षों में पूछे गए हैं। ठीक है, खास करके तीन वर्षों में। अगला, नील नदी घाटी की सभ्यता का उदय और विकास कैसे हुआ, सामाजिक जीवन कैसा था नील नदी, नील नदी घाटी, नील नदी की घाटी में एक प्रकार सभ्यता का विकास हुआ। मिस्र की सभ्यता बेसिकली नील नदी की घाटी में मिस्र की सभ्यता का विकास हुआ। नील नदी एक प्रकार से मिस्र घाटी सभ्यता की वरदान मानी जाती है, या एक प्रकार से मिस्र, अ, जो सभ्यता है या जो एक प्रकार से मिस्र की सभ्यता है उसको नील नदी का वरदान मानते हैं। नील नदी वहाँ पर थी इसीलिए हो गई उस सभ्यता का विकास, क्योंकि वो एक प्रकार से, अ, जो है, अ, अफ्रीका के में पड़ती है और अफ्रीका में आप जानते हैं एक प्रकार से लगभग जो है बहुत ज़्यादा एक प्रकार से रेगिस्तान वाले मैदान मिलते हैं। तो नील नदी घाटी की सभ्यता का उदय कैसे हुआ, इसका विकास कैसे हुआ, यहाँ का सामाजिक और धार्मिक प्रकृति कैसी रही है, जीवन कैसा रहा, द राइज एंड, अ, जो है development of the civilization of the, uh, Nile valley, Nile valley civilization, social and religious nature के बारे में पूरा विस्तार से जानेंगे। इसके बाद में जो दसवां चैप्टर है और लास्ट चैप्टर आपका होगा, हा-, हालांकि और भी चर्चा करेंगे चीन सभ्यता के बारे में। चीन की सभ्यता का उद्भव कैसे हुआ, इसका विकास कैसे हुआ और अन्य प्रमुख विशेषताएं चीन की सभ्यता की बेसिकली। तो China civilization, emergence, development और अनदर मेजर फीचर्स जो रही चीन की सभ्यता के बारे में, उसको भी जानने का प्रयास करेंगे। तो 10 चैप्टर्स जो होंगे या 10 पॉइंट्स जो होंगे या 10 टॉपिक्स जो होंगे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, इन्हीं के बारे में हम चर्चा करेंगे। इतना ही आपका सिलेबस था, इतने सिलेबस में ही आपको एक प्रकार से संपूर्ण चीज़ें पढ़ लेनी है, यहीं से आपकी परीक्षा में प्रश्न आने वाले हैं, तो बिल्कुल आपको घबराने की ज़रूरत नहीं। दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय में क्या है कि आपका जो पहला एक प्रकार से पेपर नंबर वन होगा वो यहाँ तक सात चैप्टर तक समाप्त हो जाएगा और पेपर टू आपका ये तीन सिलेबस में, यानी कि विश्व की सभ्यता का अलग पेपर होता है और वहाँ का अलग पचास पचास क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछे जाते हैं बस। बाकी यूनिवर्सिटीज़ में एक प्रकार से अलग टाइप का होता है। अगर एक बात और ध्यान रखेंगे, अगर जैसे कि बीए प्रथम सेमेस्टर में आपने एडमिशन लिया है, अगर आप ना जानते हो तो जान लें, बीए प्रथम वर्ष के प्रथम सेमेस्टर में आपको एक को करिकुलर कोर्स पढ़ना पड़ता है। हालांकि हर एक सेमेस्टर में पढ़ना पड़ेगा, चाहे आप प्रथम सेमेस्टर में अभी आए हैं तो प्रथम सेमेस्टर में आपको को करिकुलर कोर्स के रूप में पढ़ना पड़ेगा। फूड न्यूट्रिशन एंड हाइजीन के बारे में, खाद्य पोषण और स्वच्छता के बारे में आपको पढ़ना होगा। सौ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में यहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक है, सौ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछे जाते हैं और इस पेपर को पास करना अनिवार्य होता है। आप बीए में हो, bsc में हो या bcom में हो, सभी में यही एक प्रकार से सिलेबस होता है और ऐसे सौ क्वेश्चन ही ऑब्जेक्टिव आते हैं। किसी किसी विश्वविद्यालय में पचहत्तर क्वेश्चन भी आते हैं, ठीक है, तो अपने अपने यूनिवर्सिटी के हिसाब से देखें। बाकी आपको बता दूं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं, तो इसकी तैयारी मैं प्रारंभ कर चुका हूं। चैप्टर नंबर वन की वीडियोस ऑलरेडी आ चुकी है, चैप्टर नंबर टू की वीडियोस आज आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो आप जो है सेमेस्टर वन में जिन जिन्होंने एडमिशन लिया है वो एक प्रकार से बिल्कुल फ्री में इन सभी वीडियोस को, जितने भी चैप्टर्स इसमें मैं पढ़ाऊंगा सारे चैप्टर्स आपको यूट्यूब पर अवेलेबल करवा दूंगा। और आपका चैनल दूसरा वाला जो मैंने बनाया है को करिकुलर की परीक्षाओं की तैयारी के लिए, उसका नाम है को करिकुलर मास्टर, ठीक है, को करिकुलर मास्टर। तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। को करिकुलर मास्टर नाम से एक चैनल बनाया है मैंने। इस चैनल पर आपको को करिकुलर की परीक्षाओं से संबंधित तमाम प्रकार की जानकारी दी जाती है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही बेस्ट चैनल है और यहाँ पर विस्तार से हर एक चीज़ आपको बताई जाती है, ठीक है। तो आप इस चैनल को जाकर के अभी सब्सक्राइब करें, चूँकि इस चैनल पर आपको विधिवत जानकारी दी जाती है और यहाँ पर क्लासेस प्रारंभ हो चुकी हैं को करिकुलर परीक्षाओं की। चूँकि ये परीक्षा अगर आप नहीं पास हैं तो आ, एक प्रकार से आपको पास नहीं माना जाएगा, ये परीक्षा आपको पास करना अनिवार्य है और आपके जीवन के लिए बहुत उपयोगी होगा। खाद्य पोषण और स्वच्छता, आप पतले दुबले हैं या आप बहुत मोटे हैं तो आपको पतला कैसे होना है, आप बहुत ज़्यादा एक प्रकार से पतले तो आपको मोटा कैसे होना, स्वस्थ कैसे रहना है, ये सब इसमें आपको जानकारी मिलती है। और स्वच्छता कैसे रखी जाती है, किस कमी से कौन सा रोग होता है, सब कुछ यहाँ पर आपको जानने को मिलेगा। तो आप जो है इस लेक्चर को जा करके देखें, प्ले लिस्ट में वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिलती रहेंगी, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार बनाए रखेंगे।